नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand की महिलाओं को सीएम हेमंत करम पर्व की पूर्व संध्या पर देंगे एक हजार रुपये। Jharkhand के सबसे बड़े त्यौहार में से एक करम पर्व की पूर्व संध्या पर मुख्यमंत्री Hemant Soren प्रदेश की महिलाओं के खाते में एक एक हजार रुपये ट्रांसफर करेंगे। बता दें, बोकारो जिले के ललपनिया स्थित लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगढ़ की पवित्र भूमि से Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की सौगात देंगे। योजना के तहत पंजीकरण कराने वाली Jharkhand की 45 लाख से अधिक महिलाओं के खाते में मुख्यमंत्री Hemant Soren एक एक हजार रुपये की दूसरी किस्त ट्रांसफर करेंगे। अलग अलग कार्यक्रमों के जरिए Hemant Soren महिलाओं के खाते में मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की पहली किस्त की राशि ट्रांसफर कर चुके हैं। बता दें, Jharkhand की अड़तालीस लाख पंद्रह हजार अड़तालीस महिलाओं ने अब तक इस योजना के लिए खुद को निबंधित कराया है, जिसमें से पैंतालीस लाख छत्तीस हजार पाँच सौ संतानवे महिलाओं को समान राशि का लाभ मिलना शुरू हो चुका है। पीएम मोदी कुर्मी समाज को एसटी में शामिल करने का सौगात दे। कोल्हान की धरती पर 15 सितंबर को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं। कुर्मी समाज को उनके आगमन पर खुशी है, वे उनका तहे दिल से स्वागत व अभिनंदन करते हैं। लेकिन यह खुशी कुर्मी समाज के चेहरे पर हमेशा के लिए रह जाता यदि उन्हें उनका संवैधानिक पहचान दिया जाएगा। कुर्मी समाज लंबे समय से एसटी की सूची में शामिल करने व सरना धर्म को मान्यता देने की मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी उनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया। कुर्मी समाज पीएम नरेंद्र मोदी से मांग करते हैं कि वे जमशेदपुर लौह नगरी के आगमन पर कुर्मी समाज को एसटी की सूची में शामिल करने व आदिवासियों को अलग धर्म कोड देने की घोषणा करें। यह बातें Jharkhand आंदोलनकारी सह कुर्मी नेता हरमोहन महतो ने गुरुवार को एक प्रेस विज्ञप्ति जारी कर दी है। उन्होंने बताया है कि Jharkhand समेत बंगाल व उड़ीसा के कई जिलों में कुर्मी समाज की अच्छी खासी आबादी है। Jharkhand हाई कोर्ट में ब्लैक आउट बिजली जाने से कार्यवाही बाधित। Jharkhand में बिजली व्यवस्था बदहाल है। ताज़ा उदाहरण हाई कोर्ट का है, जहां गुरुवार को अदालत की कार्यवाही के दौरान बिजली चली गई, जिसके कारण पूरे परिसर में अंधेरा छा गया। नतीजा कार्यवाही को थोड़ी देर के लिए रोकना पड़ा। इस वजह से सभी लोग परेशान हो गए। यह स्थिति तब है जब हाई कोर्ट के नए भवन में बिजली आपूर्ति के लिए एक अलग सब स्टेशन बनाया गया है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट में गुरुवार को कार्यवाही के दौरान बिजली चली गई, जिसके वजह से अदालत की कार्यवाही थोड़ी देर के लिए रोकना पड़ा। बता दें कि हाई कोर्ट भवन में 33 केवी विधानसभा और 33 केवी हाई कोर्ट फीडर से लाइन दी जाती है। दोनों ही फीडर से लाइन चालू है, इसके बावजूद लाइट चली गई। Jharkhand में महिलाओं के खिलाफ बढ़ते अपराध पर हाईकोर्ट गंभीर। रांची के तमाड़ की नाबालिग का ट्रक ड्राइवर द्वारा अपहरण और दुष्कर्म, रिम्स की लिफ्ट में महिला डॉक्टर से छेड़खानी, जमशेदपुर में स्कूल वैन में ड्राइवर के द्वारा तीन वर्ष का छात्रा के साथ यौन शोषण के मामले में Jharkhand हाईकोर्ट ने गंभीरता से लिया है। बुधवार को जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए acting chief justice Sujit Narayan Prasad और जस्टिस ए के राय की अदालत ने राज्य के गृह सचिव, नगर विकास सचिव, पुलिस महानिदेशक, रांची के उपायुक्त और नगर निगम के प्रशासक को 18 सितंबर को अदालत में हाजिर होकर जवाब देने का निर्देश दिया है। अदालत ने अधिकारियों को यह बताने को कहा है कि महिलाओं और बच्चों के खिलाफ यौन उत्पीड़न और अपराध की घटना सरकार के प्रयास के बाद भी क्यों नहीं रुक रही। अदालत ने कहा है कि स्कूल बसों में बच्चे आना जाना करते हैं, बच्चों के साथ यौन उत्पीड़न की घटना न हो इसके लिए स्कूल प्रबंधक को बस में एक दो स्कूल स्टाफ का रखना जरूरी है ताकि ऐसी घटनाओं को रोका जा सके। सिपाही भर्ती में मृतक आरती केरकेट्टा के परिजनों से मिले अमर बाउरी। उत्पाद सिपाही भर्ती परीक्षा के दौरान दौड़ में गिरने से चान्हो प्रखंड के टांगर निवासी आरती केरकेट्टा की मौत हो गई। इस हृदय विदारक घटना की जानकारी मिलने पर Jharkhand विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने मृतक आरती के परिजनों से मिले। भाजपा नेता अमर बाउरी ने सिपाही भर्ती परीक्षा के दौरान आरती की मौत पर उनके परिजनों से मिलकर शोक संवेदना व्यक्त की है। अमर बाउरी ने परिजनों को सांत्वना दी है और उन्होंने कहा है कि सिपाही भर्ती परीक्षा दौड़ में सभी 16 मृतक के परिजनों को भाजपा तत्काल एक एक लाख रुपए देगी। अमर बाउरी ने घोषणा करते हुए कहा है कि तीन महीने बाद अगर हमारी सरकार सत्ता में आएगी तो प्रत्येक मृतक के एक परिजन को नौकरी और पाँच लाख रुपए मुआवजा भी देगी। उन्होंने कहा है कि मृतक के परिजन को दुख की इस घड़ी में भाजपा परिवार उनके साथ खड़ी है। सर्विस रूल का उल्लंघन कर रही Jharkhand की कैबिनेट सचिव। भाजपा के प्रदेश प्रभारी डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने कहा है कि हताश निराश मुख्यमंत्री Hemant Soren राजनीतिक हार स्वीकार कर चुके हैं। शिवराज सिंह चौहान और हिमंत बिस्वा शर्मा के Jharkhand दौरे से उनकी बौखलाहट बढ़ गई है। Hemant Soren ने अपनी हार देखते हुए पदाधिकारियों को आगे कर दिया है। राज्य सरकार के पदाधिकारी सर्विस रूल का खुलेआम धज्जियां उड़ा रहे हैं। पदाधिकारियों को पॉलिटिकल मामले में चुनाव आयोग को पत्र लिखने की अनुमति किसने दी? वाजपेयी ने कहा है कि राज्य सरकार के महाधिवक्ता खुद विधि विरुद्ध आचरण कर रहे हैं। वे अब झामुमो के प्रवक्ता बन गए हैं। हेमंत सरकार अब बोरिया बिस्तारा समेट रही है। लोकसभा चुनाव के परिणाम इंडी ठगबंधन को डराने लगा है। विदाई की बेला में भी Hemant Soren गलत वादे कर रहे हैं। Jharkhand मौसम 16 तक बारिश अलर्ट। कोल्हान समेत पूरे Jharkhand में एक बार फिर मौसम बदलने की संभावना है। इस दौरान राज्य के अधिकांश जिलों में 16 सितंबर तक बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। इस संबंध में मौसम विभाग ने पूर्वानुमान अलर्ट जारी किया है। बता दें, राज्य के आठ जिलों में तेज बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसमें धनबाद, बोकारो, रामगढ़, रांची, खूंटी, गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम शामिल हैं। वहीं दूसरी ओर बृहस्पतिवार को जमशेदपुर का अधिकतम तापमान चौंतीस पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान छब्बीस पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग के अनुसार इस हफ्ते गरज चमक के साथ बारिश का अनुमान है। चौदह और पंद्रह को धनबाद, बोकारो, रामगढ़, रांची, खूंटी, गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम तेज बारिश के साथ वज्रपात की भी आशंका है। इसे लेकर राज्य में येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 16 सितंबर को राज्य के गढ़वा, पलामू, लातेहार, लोहरदगा, गुमला और सिमडेगा में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है।
पीएम के कार्यक्रम की तैयारियों को लेकर डीसी ने की बैठक। प्रधानमंत्री के जमशेदपुर दौरे के आधिकारिक सूचना आने के बाद जिला प्रशासन तैयारियों में जुट गया है। पीएम के दौरे को लेकर बृहस्पतिवार को उपायुक्त अनयन मित्तल ने अधिकारियों की मैराथन बैठक बुलाई है, जिसमें अधिकारियों को अलग अलग टास्क दिया गया। साथ ही टास्क पूरा करने के लिए अभी से ही युद्ध स्तर पर जुट जाने का निर्देश दिया गया है। प्रशासनिक सूत्रों के अनुसार प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर 14 सितंबर को ड्राई रन किया जाएगा। इस दौरान प्रोटोकॉल के तहत उनके कारकेट में शामिल वाहनों के साथ जिस जिस रूट से पीएम गुजरेंगे उस रूट पर रिहर्सल किया जाएगा। प्रधानमंत्री 15 सितंबर को टाटा नगर रेलवे स्टेशन से वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाएँगे। वहीं स्टेशन परिसर में ही आयोजित सभा में लाभुकों को संबोधित करेंगे। तत्पश्चात वोल्टास गोल चक्कर से गोपाल मैदान तक रोड शो एवं गोपाल मैदान में आयोजित जनसभा में शामिल होंगे। हेमंत सरकार के पास बताने को पाँच काम भी नहीं। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि पिछले पाँच साल में झारखंड की जनता गिद्ध शासन में कैद है। उन्होंने गुरुवार को ट्वीट करके लिखा है कि जिन आदिवासियों को हक अधिकार दिलाने के उद्देश्य से अलग झारखंड राज्य की स्थापना हुई, हेमंत सोरेन के कार्यकाल में वो सब कुछ छीना गया। बाबूलाल ने आगे लिखा है कि झारखंडी अस्मिता को तार तार कर चुके हेमंत सरकार भ्रष्टाचार में गले तक डूबी हुई है। युवाओं का भविष्य रसातल में चला गया। जनता का वर्तमान दलदल में फंसा हुआ है। आदिवासी जनता इलाज के अभाव में मर रही है। अस्पताल में डॉक्टर नहीं है, जिसके कारण बच्चे दम तोड़ रहे हैं। नौकरी के लिए दौड़ लगा रहे युवा भी दम तोड़ रहे हैं। विधानसभा चुनाव से पहले झारखंड बिहार बॉर्डर पर बढ़ेगी चौकसी। झारखंड में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर इंटर स्टेट बॉर्डर सीलिंग व विधि व्यवस्था संबंधी को लेकर गुरुवार को औरंगाबाद परिसदन में बैठक हुई। इसकी अध्यक्षता बिहार के औरंगाबाद जिला अधिकारी श्रीकांत शास्त्री ने की। बैठक में पलामू उपायुक्त पलामू शशि रंजन, एसपी रिश्मा रमेशन व अन्य पदाधिकारी मौजूद थे। बैठक के दौरान सीमावर्ती वाले इलाकों में पड़ने वाले बूथों पर विशेष चौकसी बरतने, चेकनाका पर विशेष चेकिंग अभियान चलाने व बॉर्डर वाले जंगली क्षेत्रों में संयुक्त रूप से एलआरपी चलाने की चर्चा की गई है। साहेबगंज में डॉक्टर की लापरवाही से मलेरिया पीड़ित बच्ची की मौत। साहेबगंज सदर अस्पताल में सोमवार को मलेरिया पीड़ित बच्ची गोदडीन पहाड़ीन उर्फ गोमदी की मौत मामले की जाँच रिपोर्ट सिविल सर्जन द्वारा गठित टीम ने गुरुवार को सौंप दी है। टीम ने रिपोर्ट में बच्ची की मौत के लिए सदर अस्पताल के दो डॉक्टरों की लापरवाही को जिम्मेदार ठहराया। जाँच रिपोर्ट में कहा गया है कि 9 सितंबर को इमरजेंसी ड्यूटी में तैनात डॉक्टर शहबाज आलम ने इमरजेंसी में बच्ची को नहीं देखा, न ही बच्ची के इलाज का उचित प्रबंधन किया। यह उनकी कर्तव्य के प्रति लापरवाही को दर्शाता है। बता दें, साहिबगंज सदर अस्पताल के ओपीडी में तैनात डॉक्टर मोहम्मद फरोग हसन ने बच्ची को देखकर मृत घोषित कर दिया, लेकिन इस संबंध में पंजी में कुछ भी दर्ज नहीं किया।
सहायक आचार्य परीक्षा पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला सुरक्षित। राज्य में छब्बीस हज़ार एक पदों पर सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा में सीटेट और दूसरे राज्य के टेट पास अभ्यर्थियों को शामिल करने के खिलाफ मामले की सुनवाई पूरी करने के बाद गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। Jharkhand सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ की ओर से दायर जनहित याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट ने दिसंबर 2023 में अपना फैसला सुरक्षित सुनाया था। वहीं कोर्ट ने छब्बीस हज़ार एक पदों पर सहायक आचार्य की नियुक्ति परीक्षा में सीटेट पास अभ्यर्थी या Jharkhand के पड़ोसी राज्य से टेट परीक्षा पास करने वाले Jharkhand के निवासी अभ्यर्थियों को इस परीक्षा में शामिल होने की अनुमति दी थी, जिसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट की इस आदेश को एसएलपी दायर कर चुनौती दी है। दसवीं बारहवीं के दो साल के संतानवे टॉपर होंगे सम्मानित। Jharkhand में पिछले दो वर्षों में मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा के संतानवे टॉपर्स को राज्य सरकार सम्मानित करेगी। जैक, आईसीआईसी और सीबीएसई के स्टेट टॉपर को तीन लाख रुपए, सेकेंड टॉपर को दो लाख रुपए और थर्ड टॉपर को एक लाख रुपए राज्य सरकार देगी। इसके साथ साथ साठ हज़ार रुपये तक का एक लैपटॉप और बीस हज़ार रुपये तक का एक स्मार्टफोन भी दिया जाएगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren और शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम टॉपर को सम्मानित करेंगे। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने प्रस्ताव मुख्यमंत्री के पास भेजा है। समारोह की तिथि तय होने के बाद टॉपर छात्र छात्राओं और उनके अभिभावकों को सूचित किया जाएगा। बता दें, Jharkhand सरकार ने 2023 में मैट्रिक और इंटरमीडिएट के टॉपर को सम्मानित नहीं किया है। ऐसे में सरकार इस साल 2023 और 24 के तीनों बोर्ड के टॉपर्स को सम्मानित करेगी। खेलो Jharkhand से अंडर 17 फुटबॉल हॉकी का आयोजन हटा। खेलो Jharkhand के आयोजन को लेकर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। अब नया मामला अंडर 17 स्तर की फुटबॉल और हॉकी प्रतियोगिता को लेकर आया है। शिक्षा विभाग के तहत हो रहे खेलो Jharkhand में आयोजकों ने अंडर 17 फुटबॉल और हॉकी प्रतियोगिता के आयोजन को हटा दिया है। इससे अब राष्ट्रीय school games federation of India के तहत अंडर 17 फुटबॉल और हॉकी टीम तैयार करने में तकनीकी परेशानी आएगी। अब आयोजन नहीं कराए जाएंगे तो प्रखंड से लेकर राज्य स्तर पर बहुत से खिलाड़ियों का राष्ट्रीय स्तर पर खेलने और पदक जीतने का सपना टूट जाएगा। धन्यवाद।